Hello guys, welcome back to my channel drama series. आज मैं आपको जिस ड्रामा के बारे में बता रही हूँ उस ड्रामा का नाम है लवली हॉरिबली। ये एक horror comedy romance supernatural drama है। अगर इस ड्रामा की रेटिंग की बात करें तो 7.2 आउट ऑफ 10 है और टोटल एपिसोड 16 है। और एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको ऐसे ड्रामास और देखने को मिले। तो कहानी शुरू होती है एक भूतिया जंगल से, जहाँ पर एक ज्योतिषी एक फैमिली को लेकर आता है। तो वो ज्योतिषी इलसुन की फैमिली को फ्लिप की मॉम से मिलवाती है। तो फ्लिप की मॉम उस फैमिली को कहती है, मैंने आपको जो लाने को कहा था क्या आप वो लेकर आई हैं? तो इलसुन की माँ फ्लिप की मॉम को इलसुन की जन्म कुंडली देती है। तो फ्लिप की मॉम इलसुन की कुंडली देखती है तो वो कुंडली देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है कि तभी एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर फ्लिप का बीमार होता है और उसकी कुंडली में दोष भी होता है कि वो बहुत जल्द मर जाएगा। तो ज्योतिषी फ्लिप के मॉम को कहता है, क्या तुम अपने बेटे को इसी तरह मरते हुए देखोगी? क्या इसके लिए तुम कुछ भी नहीं करोगी? तो फ्लिप की मॉम कहती है, मेरे बेटे की किस्मत बहुत ही खराब है, भगवान किसी को भी ऐसी किस्मत ना दे। तो ज्योतिषी कहता है, मेरे पास एक उपाय है तुम्हारे बच्चे को बचाने का। तुम अपने बच्चे का भाग किसी ऐसे बच्चे के भाग से बदल दो जिसकी जन्म कुंडली तुम्हारे बेटे के जन्म कुंडली से मिलती हो, तब शायद तुम्हारे बेटे का भाग्य बदल जाएगा और तुम्हारा बेटा खुशी खुशी अपनी जिंदगी गुजारेगा। तो फ्लिप की मॉम कहती है, मैं अपने बेटे की जिंदगी बचाने के लिए किसी और के बच्चे के साथ नहीं खेल सकती, मैं उसका भाग्य चुराकर अपने बेटे के भाग्य में नहीं डाल सकती। तो ज्योतिषी कहता है, तुम्हारे पास बस यही रास्ता है अपने बेटे को बचाने का, और जैसे ही तुम अपने बेटे का भाग्य उस बच्चे के भाग्य से बदलोगी तो उस बच्चे के साथ हमेशा बुरा ही होता रहेगा और तुम्हारे बच्चे के साथ हमेशा अच्छा ही होता रहेगा, और उन दोनों बच्चे की किस्मत उल्टी हो जाएगी, एक की किस्मत अच्छी होगी और दूसरे की बुरी। और एक बात याद रखना, जिस बच्चे का तुम भाग्य चुराओगी उस बच्चे को अपने बच्चे से कभी भी मिलने मत देना। लेकिन अगर ये दोनों कहीं किसी मोड़ पर मिले तो इसका मतलब इनकी किस्मत ही इन्हें मिलाना चाहती है, और उसके बाद इन दोनों की जिंदगी में क्या होगा इसकी कल्पना भी हम नहीं कर सकते, इसलिए बेहतर होगा कि ये दोनों कभी भी ना मिले। तो फ्लिप की मॉम अपने बच्चे की हालत देखकर हामी भर देती है और कहती है, ठीक है, आप ऐसे बच्चे को ढूंढिए जिसकी किस्मत मेरे बेटे से मिलती हो। आगे प्रेजेंट की स्टोरी दिखाई जाती है जहाँ पर वो ज्योतिषी सेम फ्लिप की कुंडली जैसी इलसुन की कुंडली लाता है और उन दोनों की कुंडली को फ्लिप की मॉम मैच करती है तो दोनों की कुंडली मिल जाती है। तो फ्लिप की मॉम अपने बेटे की तरफ देखती है कि तभी इलसुन के पापा फ्लिप की मॉम से पूछते हैं, क्या सच में मेरी बेटी के जन्म कुंडली में कोई दोष है? कुछ लोगों ने मुझसे कहा था कि मेरी बेटी के भाग्य में दोष है, क्या ये बात सच है? तो फिलिप की मॉम उन लोगों को कुछ भी नहीं बताती और कहती है, आपकी बेटी का भाग्य बहुत ही अच्छा है, बस हमें एक छोटी सी पूजा करनी होगी जिससे आपकी बेटी का भाग्य बदल जाएगा और वो हमेशा खुश रहेगी। तो इलसुन की फैमिली पूजा के लिए मान जाती है। आगे फिलिप की मॉम एक मूर्ति के सामने खूब डांस करती है और जादू टोना करती है। इधर फिलिप इलसुन के लॉकेट को देखता है क्योंकि वो लॉकेट बहुत ही अजीब होता है। तो इलसुन कहती है, ये लॉकेट सेब के पेड़ से बना हुआ है, और मुझे मेरे बड़ों ने कहा है इस लॉकेट को गले से नहीं उतारना, इसलिए मैं इसे कभी भी गले से नहीं उतारती। आगे वो दोनों साथ में मिलकर गेम खेलने लगते हैं। आगे फिलिप की मॉम और फिलिप भूतिया जंगल से अपने घर की तरफ जा रहे होते हैं। तो फिलिप अपनी माँ से पूछता है, माँ आपने आज भी भूत देखा ना, तो आपने क्या भूत से नहीं कहा कि वो मुझे ठीक कर दे और पापा हमें पीने के बाद ना मारे? वैसे माँ भूत कैसे दिखते हैं? तो फिलिप की मॉम फिलिप को कहती है, आज मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताती हूँ, इस दुनिया में भूत वूत जैसी कोई चीज़ नहीं होती और तुम टेंशन मत लो, तुम बहुत जल्द ठीक हो जाओगे और तुम्हारी माँ हमेशा तुम्हारी रक्षा करेगी। और ये कहकर फिलिप की मॉम फिलिप को गले लगा लेती है। तो फिलिप के हाथ में वही लॉकेट होता है जो इंसुल के गले में होता है, पर फिलिप ने वो लॉकेट कैसे लिया होता है वो अभी भी एक मिस्ट्री है। आगे इसी तरह दिन बीतते जाते हैं और इलसुन की किस्मत फिलिप के पास आ जाती है और फिलिप जो भी काम करता है उसमें सफल होता है और वही इलसुल कोई भी काम करती है उसमें असफल ही होती है। आगे वो दोनों एक मोड़ पर टकराते हैं पर दोनों एक दूसरे को नहीं देख पाते और अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। आगे फिलिप की किस्मत इतनी चमकती है कि वो एक बड़ा एक्टर बन जाता है और उसे बहुत सारे अवार्ड भी मिलते हैं। और इलसुन की ऐसी फूटी किस्मत होती है कि वो कोई भी काम करने जाती है उस काम में उसे कभी भी सफलता नहीं मिलती। और इलसुन एक राइटर होती है और वो बहुत सारे ड्रामाज लिखती है पर एक भी ड्रामाज उसका सेलेक्ट नहीं होता और बेचारी की फूटी किस्मत वो जब भी जहाँ भी जाती है हमेशा गिरती पड़ती ही रहती है। तो इलसुन अपनी ऐसी फूटी किस्मत से बहुत ही परेशान होती है। आगे इलसुन का बॉयफ्रेंड भी उससे ब्रेकअप कर लेता है क्योंकि इलसुन की वजह से उसकी लाइफ में भी बहुत सारे एक्सीडेंट हो रहे होते हैं और एक एक्सीडेंट में तो उसकी जान जाते जाते बची होती है। और इलसुन का बॉयफ्रेंड इलसुन की बहुत बेइज्जती भी करता है और कहता है, तुम फटीचर की तरह रहती हो, ना तुम कभी अपने बाल धोती हो और ना ही अपने आप को मेंटेन रखती हो, तुम काम के चक्कर में सब कुछ भुला देती हो। इसलिए मैं तुम्हें एक एडवाइस देना चाहता हूँ, अगर फ्यूचर में तुम कभी कोई बॉयफ्रेंड बनाओ तो सबसे पहले अपने आप को ठीक कर लेना और खासकर अपने हुलिये को, समझी। और ये कहकर उसका एक्स बॉयफ्रेंड वहाँ से चला जाता है। तो इलसुन अपनी फूटी किस्मत पर रोते हुए जा रही होती है कि तभी रास्ते में वो फिर से गिर जाती है और अपनी फूटी किस्मत को कोसती है। इधर फिलिप एक ड्रामा कंप्लीट करके कोरिया वापस आता है तो एयरपोर्ट पर बहुत सारे रिपोर्टर उसका स्वागत करते हैं। वेल उसी एयरपोर्ट पर हमारा सेकेंड मेन लीड ली सेंग भी होता है। तो ली सेंग जैसे ही फिलिप को देखता है तो उसके पीछे उसे ब्लैक शैडो दिखता है। तो वो ये देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है, पर वो इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाता क्योंकि तभी उसे किसी का कॉल आ जाता है। आगे फिलिप अपने सेक्रेटरी के साथ घर जा रहा होता है तो फिलिप को बहुत भूख लगी हुई होती है। तो उसका सेक्रेटरी कहता है तुम अभी खाना नहीं खा सकते क्योंकि तुम्हें अपना फिगर मेंटेन करना होगा। आगे फिलिप को एक अनजान लड़की मैसेज करती है और कहती है मुझे आपसे मिलना है क्योंकि आपकी जान खतरे में है। तो फिलिप जैसे ही उस मैसेज को देखता है तो वो पूरी तरह पगला जाता है और अपने सेक्रेटरी को कहता है देखो फिर से इसने मुझे मैसेज किया। तो कांगते कहता है मैंने तो तुम्हारा नंबर अभी अभी चेंज किया है ना, फिर उसे तुम्हारा नंबर कैसे मिल गया? तुम इसकी बातों पर ध्यान मत दो, ये कोई पागल फैन होगा जो तुम्हें परेशान करने की कोशिश कर रहा है। कि तभी फिलिप की गर्लफ्रेंड योना जो सेकेंड फीमेल लीड होती है वो फिलिप को कॉल करती है और उससे उसका हालचाल पूछती है और कहती है मैं तुम्हें एयरपोर्ट पर लेने आने ही वाली थी पर मुझे कुछ काम आ गया।
तुम जल्दी से घर आ जाओ, उसके बाद हम दोनों साथ में डिनर करेंगे, ठीक है। और ये कहकर यूना कॉल कट कर देती है कि तभी उसकी एक कलीग उसे एक बुक लाकर देती है। तो यूना जैसे उस बुक को खोलती है तो उसमें लिखा होता है कि हमें नहीं मिलना चाहिए। तो यूना जैसे ही वो पढ़ती है तो वो शॉक्ड हो जाती है और अपने कलीग से पूछती है ये बुक तुम्हें किसने दिया। तो वो कलीग कहती है मुझे नहीं पता, पर वो बाहर ही है। तो यूना उसे ढूंढने के लिए बाहर जाती है पर वो लड़की उसे कहीं भी नहीं मिलती। इधर फिलिप का ड्राइवर फिलिप से उसके माता पिता के बारे में पूछता है क्योंकि उसके माता पिता के बारे में आज तक कोई नहीं जानता। तो कांगते उस ड्राइवर को कहता है तुम यहाँ पर काम करने आए हो तो अपने काम पर ध्यान दो, समझे। तो बेचारा ड्राइवर चुप हो जाता है, लेकिन फिलिप सैड हो जाता है अपनी फैमिली का नाम सुनकर। इधर यून योंग एक रिपोर्टर को अपना इंटरव्यू दे रही होती है क्योंकि यून योंग एक राइटर होती है और उसके बहुत सारे ड्रामा भी हिट हुए होते हैं। तो वो रिपोर्टर यून योंग को कहती है मैंने बहुत लोगों से सुना है कि ये सारे आपने नहीं बल्कि किसी और ने लिखे हैं और आप उस राइटर का नाम छुपा रही हैं, क्या ये बात सच है? तो यून योंग को इस बात से बहुत गुस्सा आता है और वो कहती है लोग तो इसी तरह की बातें बनाएंगे, जब आप सक्सेसफुल हो जाते हैं तो लोग आपके पीछे ऐसे ही बातें बनाते हैं, इसलिए आप बेकार की बातों पर ध्यान मत दीजिए और आज का इंटरव्यू यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो वो रिपोर्टर वहाँ से चली जाती है। इधर कांगते फिलिप्स को यून योंग के पास मीटिंग करवाने के लिए लेकर आता है। तो फिलिप्स जैसे ही यून योंग को देखता है तो उसका पारा पूरी तरह चढ़ जाता है और वो कांगते को कहता है तुम इसके साथ मुझे मीटिंग करवाने के लिए लेकर आए हो, मैं इसके साथ मीटिंग नहीं करूंगा। और फिलिप वहां से जाने लगता है। तो कांगते फिलिप्स को रोकता है और कहता है उसने हमें देख लिया है, तुम अगर इस तरह चले जाओगे तो उसे बुरा लगेगा। तो फिलिप्स कहता है उसे बुरा लगे या अच्छा, इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैं उसके साथ मीटिंग नहीं करूंगा और ना ही उसके साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करूंगा। और ये कहकर फिलिप्स वहां से जाने लगता है। तो कांगते जबरदस्ती फिलिप्स को यून योंग के पास लेकर जाता है। आगे यून योंग फिलिप्स को एक हॉरर ड्रामा का ऑफर देती है और कहती है मैं चाहती हूँ कि तुम इस ड्रामा के मेन लीड बनो। तो फिलिप यून योंग के मुंह पर ही मना कर देता है और कहता है मैं तुम्हारे साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करूंगा। और फिलिप यून योंग को बहुत बुरा भला भी कहता है। वेल यून योंग और फिलिप्स की क्या स्टोरी है वो तो आपको आगे वाले एपिसोड में पता चलेगा। आखिरकार फिलिप्स यून योंग से इतनी नफरत क्यों करता है और उसका नाम सुनते ही उसे इतना गुस्सा क्यों आ जाता है। आगे यून योंग को भी फिलिप्स पर बहुत गुस्सा आता है और वो फिलिप्स पर अटैक ही करने वाली होती है कि वो सडनली केक पर ही गिर जाती है, क्योंकि फिलिप का भाग बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि अगर कोई भी उसके साथ बुरा करना चाहता है तो उल्टा उसके साथ ही बुरा हो जाता है और फिलिप्स बेचारा बच जाता है। तो फिलिप्स यून योंग की ऐसी हालत पर खूब हंसता है। तो यून योंग को फिलिप्स पर बहुत गुस्सा आता है और उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है, पर बेचारी कुछ कर भी नहीं पाती। तो कांगते फिलिप्स को कहता है तुम यहाँ से जाओ, मैं इस मामले को संभाल लूंगा। तो फिलिप्स वहाँ से चला जाता है। आगे फिलिप्स लिफ्ट के पास जाता है तो वहाँ पर कोई भी नहीं रहता। तो फिलिप्स को उस जगह को देखकर बहुत अजीब फील होता है और उसे लगता है कि कोई उसे बुला रहा है। तो फिलिप अपने सेक्रेटरी को कॉल करता है और उससे पूछता है कि कार कहाँ पर है। तो सेक्रेटरी कहता है पार्किंग लॉट में। तो फिलिप हिम्मत जुटाकर पार्किंग लॉट में जाता है तो वहाँ पर उसे एक भूत दिखती है तो फिलिप भूत को देखकर डर जाता है और जल्दी से कार चलाकर वहां से भाग जाता है। आगे फिलिप रास्ते में फिर से भटक जाता है तो वो अपने सेक्रेटरी को कॉल करके बुलाता है उसे लेने के लिए। आगे यून योंग अपने आप को साफ कर रही होती है कि तभी उसे इल्सुन का फोन आता है। तो यून योंग कहती है क्या तुमने घोस्ट लव स्टोरी का पार्ट 2 लिख लिया? तो इल्सुन कहती है हाँ मैंने लिख लिया, लेकिन मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। तो यूनियन कहती है मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि हम लोग इस तरह नहीं मिल सकते, तुम वहीं पर रुको, मैं तुमसे वो कॉपी लेने के लिए आ जाऊंगी। तो इल्सुन कहती है तुम्हें आने की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, इसलिए मैं पार्ट 2 तुम्हारे पास ही लेकर आ रही हूँ। तो इल्सुन कहती है ठीक है फिर मेरे घर पर आ जाओ। तो इल्सुन यूनियन के घर की तरफ जा ही रही होती है कि तभी रास्ते में उसे एक कपल दिख जाता है। तो इल्सुन उस कपल को देखकर बड़बड़ाती है कि मिंगल होने से अच्छा सिंगल होना ही बेटर है। कि तभी इल्सुल की नजर उस बंदे के हाथ पर पड़ती है, क्योंकि वो बंदा उस लड़की को चाकू की नोक पर अपने साथ ले जा रहा होता है, वो भी जबरदस्ती। तो इल्सुल जैसे ही कोई क्राइम देखती है तो उसमें काली माता का भूत सवार हो जाता है और वो उस बंदे से लड़ने के लिए चली जाती है। इधर फिलिप्स भी उन दोनों की लड़ाई देख रहा होता है, पर वो हेल्प करने के लिए बाहर नहीं निकलता क्योंकि वो एक नंबर का फट्टू होता है। लेकिन फिर भी फिलिप्स अपने मन को मनाता है कि वो उस लड़की की हेल्प करने जाएगा। तो फिलिप्स इमेजिन करने लगता है कि वो उस लड़की को कैसे बचाएगा। तो फिलिप्स जितनी बार भी इमेजिन करता है उतनी बार वो खुद ही मार खा जाता है और फिलिप्स ये सब सोच सोच कर ही डर जाता है और कार में ही बैठा रहता है। इधर इल्सुन भी कार में देख लेती है कि कोई बंदा है, लेकिन वो हेल्प करने के लिए बाहर नहीं निकल रहा। तो इल्सुन कार को खोलने की कोशिश करती है। इधर फिलिप्स अपने कार को लॉक कर रहा होता है ताकि वो उसके कार को खोल ना पाए, पर एक्सीडेंटली वो कार को लॉक करने के बजाय अनलॉक कर देता है, जिस चक्कर में इल्सुन कार का दरवाजा खोल देती है और फिलिप्स को कार के बाहर निकाल कर कहती है अब तुम इस बंदे से लड़के दिखाओ, अब यहाँ पर हम दो दो हैं, तुम अब हमसे जीत नहीं सकते। तो फिलिप्स इल्सुन को कहता है तुम क्या बक रही हो, मैं इससे क्यों लड़ूं, देखो भाई मेरा तुमसे कोई पंगा नहीं है, प्लीज मुझे यहाँ से जाने दो। तो वो बंदा उन दोनों को देखकर वहाँ से भागने लगता है। तो इल्सुन उस बंदे को पकड़ लेती है और उसे मारने की कोशिश करती है, पर वो उसे मारने के बजाय खुद ही नीचे गिर जाती है क्योंकि उसकी फूटी किस्मत होती है, वो चाहे कितना भी अच्छा करने क्यों ना जाए उसके साथ हमेशा बुरा ही होना है। आगे वो बंदा इल्सुन को मारने लगता है तो फिलिप्स इल्सुन को बचाने के लिए जाता है। तो वो बंदा फिलिप्स को चाकू भोंक देता है, लेकिन सही टाइम पर इल्सुन फिलिप्स को बचा लेती है और वो चाकू अपने हाथ में पकड़ लेती है और इस चक्कर में फिलिप के हाथ से वो ब्रासलेट टूट जाता है। तो वो बंदा ये कांड करके वहां से भाग जाता है, पर फिलिप्स को लगता है कि वो चाकू उसे लग गई है क्योंकि वो अपने हाथ में खून देख लेता है और खून देखते ही फिलिप्स बेहोश हो जाता है। आगे इल्सुन खुद को संभालती है और एक स्टोर पर जाकर फिलिप के लिए पानी लाती है ताकि वो उसे होश में ला सके। आगे जब इल्सुन उस जगह पर पहुंचती है तो फिलिप वहां पर नहीं होता, तो वो सोचने लगती है कि आखिरकार ये बंदा गया तो गया कहाँ, कि तभी इलसुन की नजर उस ब्रासलेट पर पड़ती है और इलसुन उस ब्रासलेट को उठा लेती है और वहाँ से चली जाती है। इधर सुजंग बहुत डरी हुई होती है क्योंकि उसने कुछ ऐसा देख लिया होता है जिस वजह से वो बहुत डर जाती है। और सुजंग यूनयोंग को मैसेज करती है और लिखती है, यूनयोंग उस घोस्ट लव स्टोरी में कुछ तो ऐसा है जिस वजह से बहुत अजीब अजीब चीजें हो रही हैं, मुझे तुमसे बात करनी है। और सुजंग यूनयोंग के घर जाती है और उसके घर पर जाकर उसका इंतजार करती है कि तभी वो बंदा फिर से सुजंग पर अटैक कर देता है और उसे बाहर ले जाने वाला ही होता है कि तभी उधर से यूयोंग आ जाती है। तो वो बंदा सुजंग को लेकर यूयोंग के घर में ही छुप जाता है। इधर यूनयोंग सोजंग का मैसेज पढ़ती है कि तभी उधर से बेल बजती है। तो यूनयोंग दरवाजा जैसे खोलती है तो वहाँ पर एक लेडी होती है। तो यूनयोंग उस लेडी को अपने घर के अंदर लाती है और दरवाजा बंद कर देती है। इधर फिलिप्स को जब होश आता है तो वो अपने आप को घर में पाता है और वो कहता है, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, फिर ये खून किसका है, क्या ये खून उस लड़की का है? तो उसका सेक्रेटरी कहता है, तुम किस लड़की की बात कर रहे हो, क्या तुम्हारे साथ कोई लड़की थी, मुझे भी बताओ तुम्हारा चक्कर किसके साथ चल रहा है? तो फिलिप्स कहता है, बकवास की बातें करना बंद करो, तुम्हें पता है आज मेरी जान जाते जाते बची है। इधर ली सेंग यूनयोंग से मिलने जाता है पर यूनयोंग घर पर नहीं होती, तो वो वापस अपने घर जा रहा होता है तो उसे रास्ते में इलसुन मिल जाती है। तो इलसुन ली सेंग से छुपने की कोशिश करती है क्योंकि उसका देह धज्जा बिल्कुल अच्छा नहीं होता और वो नहीं चाहती कि ली सेंग उसे ऐसे वेशभूषा में देखे। लेकिन फिर भी ली सेंग इलसुल को पहचान लेता है और कहता है, तुम्हारे हाथों पर चोट कैसे लगी? तो इलसुल झूठ बोलती है कि वो गिर गई थी जिस वजह से उसे चोट लग गई। तो ली सेंग इलसुल को वहाँ से लेकर हॉस्पिटल जाता है और उसके हाथ का ट्रीटमेंट करवाता है। आगे ली सेंग कहता है, दिनों बाद हम लोग मिले हैं। तो इलसुन कहती है, तुम कोरिया वापस कब आए और यहाँ पर तुम क्या कर रहे हो? तो ली सेंग कहता है, मैं कोरिया कुछ दिन पहले ही आया हूँ और यहाँ पर मैं अपना पहला डेब्यू करने आया हूँ। तो इलसुन कहती है, कॉन्ग्रेचुलेसन, वैसे तुम्हारी फिल्म का टाइटल क्या है, तुम कौन से मूवी में डेब्यू करने वाले हो? तो ली सेंग कहता है, मैं यूनयोंग की आने वाली मूवी एक घोस्ट लव स्टोरी में काम करने वाला हूँ और यूनयोंग ने मुझे मिलने के लिए ही बुलाया था पर वो अभी घर पर नहीं है। तो इलसुन जैसे ये सुनती है तो उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है और वो यूनयोंग के घर जाती है और उसका दरवाजा कस कस कर पीटने लगती है और कहती है, यूनयोंग बाहर आओ, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकती, तुम मेरी मेहनत को चुराकर मुझे बीच चौराहे पर नहीं छोड़ सकती, तुम बाहर आओ। तो ली सेंग कहता है, यूनयोंग घर पर नहीं है। आगे वो लोग रेस्टोरेंट में बातें करते हैं। तो ली सेंग इलसुल को कहता है, तुम्हारे कहने का मतलब यूनयोंग ने तुम्हारी स्क्रिप्ट चुरा ली है और उसे लोगों को ये कहकर इंट्रोड्यूस करवाया कि उसने वो स्क्रिप्ट लिखी है। इलसुन, तुम इतनी बेवकूफ कैसे हो सकती हो, तुमने अपनी पूरी मेहनत की हुई स्क्रिप्ट उसे कैसे दे दी? तो इलसुन ली सेंग को पूरी स्टोरी बताती है कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है। यूनयोंग इलसुल को कह रही होती है, तुम्हें उस स्टोरी का पार्ट 2 लिखना होगा क्योंकि लोग इसकी डिमांड कर रहे हैं। तो इलसुन यूनयोंग पर चिल्लाकर कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है, मैं तुम्हें पार्ट 2 भी दे दूं?
तुम्हारी वजह से मेरी पूरी लाइफ बर्बाद हो गई। 5 साल पहले मैंने तुम पर भरोसा करके मैंने अपनी स्क्रिप्ट दी थी, लेकिन तुमने मुझे बदले में क्या दिया? धोखा। और उस स्क्रिप्ट को अपना नाम दे दिया कि तुमने वो स्क्रिप्ट लिखी थी। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम पर दोबारा भरोसा करूंगी? बिल्कुल भी नहीं। तो यून योंग इलसुन के सामने गिड़गिड़ाने लगती है और कहती है अब मुझ में वैसी काबिलियत नहीं है, मैं स्क्रिप्ट नहीं लिख पाऊंगी, प्लीज़ मेरी हेल्प कर दो। अगर तुमने मेरी हेल्प नहीं की तो मैं मर जाऊंगी। तुम खुद ही देखो, मैंने बहुत बार अपनी नस काटने की कोशिश की है लेकिन एक बार भी मैं नहीं मरी। 5 साल पहले मैं पॉपुलर नहीं थी लेकिन मैं अब पॉपुलर हूँ। अब मैं तुम्हें को राइटर बना सकती हूँ, प्लीज़ मेरी एक बार हेल्प कर दो। अगर तुम मुझे ये ड्रामा दे दोगी तो मैं तुम्हें इस ड्रामा का को राइटर बना दूंगी। एक बार मुझ पर भरोसा करके देखो, इस बार मैं तुम्हें निराश नहीं करूंगी। तो इलसुन यून योंग की बातों में आ जाती है और उसे अपना स्क्रिप्ट दे देती है। आगे ली सेंग को यून योंग का मैसेज आता है कि वो स्क्रिप्ट ठीक करने के लिए कुछ दिनों के लिए बाहर गई है, वो जैसे ही आएगी फिर वो उससे मिलेगी। तो ली सेंग ये मैसेज इलसुन को दिखाता है तो इलसुन ये मैसेज देखकर सैड हो जाती है। आगे इलसुन बस स्टॉप पर बैठी हुई होती है और अपनी फूटी किस्मत पर रो रही होती है कि तभी वहां पर एक बंदा मास्क पहने हुए खड़ा हुआ होता है और वो फिलिप की फोटो को देख रहा होता है, क्योंकि पूरी दुनिया के सामने ये अनाउंस किया गया होता है कि यून योंग के अगले ड्रामे एक घोस्ट लव स्टोरी में फिलिप मेन लीड रोल निभाएगा। तो वो बंदा फिलिप को इस तरह घूर रहा होता है जैसे वो उसे कच्चा ही चबा जाएगा। आगे इलसुन अपनी माँ के कब्र पर जाती है और कहती है, माँ कल मेरा बर्थडे है पर मेरी लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, मैं कुछ भी अच्छा करने जाती हूँ पर मेरे साथ उल्टा बुरा ही हो जाता है। और इलसुन अपनी माँ को अपनी दुख भरी कहानी सुनाती है और खूब रोती है। इधर फिलिप अपने ड्राइवर के साथ एक डायरेक्टर से मिलने के लिए जा रहा होता है तो फिलिप को भी पता चल जाता है कि यून योंग ने बिना उससे पूछे उसे मेन लीड के लिए चुन लिया है। तो फिलिप को इस बात पर बहुत गुस्सा आता है और वो कांगते को कॉल करके उसे खूब झाड़ता है और कहता है, मैं यून योंग की लाइफ बर्बाद कर दूंगा, उसने बिना मुझसे पूछे मेरा नाम अपने नए ड्रामा में कैसे कास्ट कर लिया। और फिलिप कांगते को झाड़कर कॉल कट कर देता है। उसका ड्राइवर फिलिप को कहता है, क्या आपने एक घोस्ट लव स्टोरी का स्क्रिप्ट पढ़ा? तो फिलिप कहता है, मैं उसे क्यों पढ़ूंगा जब मैं उसे कर ही नहीं रहा। तो ड्राइवर कहता है, आपको उसे पढ़ना चाहिए, बहुत अच्छी स्क्रिप्ट है। तो फिलिप कहता है, क्या तुमने उस स्क्रिप्ट को पढ़ा है? तो ड्राइवर कहता है, हाँ मैंने थोड़ा सा पढ़ा है, उसमें एक लड़की एक लड़के से प्यार करती है लेकिन उसकी एक्सीडेंटली मौत हो जाती है। तो वो लड़की उन सारी लड़कियों को मार देती है जो भी उसके प्यार के पास जाने की कोशिश करता है। तो फिलिप ये सुनकर डर जाता है और कहता है, ये कहानी इतनी डरावनी है, मैं इसे कभी भी नहीं करूँगा।
और फिलिप अपने कलाई को देखता है क्योंकि उसके कलाई पर वो ब्रासलेट नहीं होता, तो वो ये देखकर टेंशन में आ जाता है।
आगे वो लोग अजीब जंगल में जाते हैं तो फिलिप उस जंगल को देखकर ही डर जाता है और उसे कहता है, क्या यहीं पर डायरेक्टर हमसे मिलने आने वाले हैं?
तो वो कहता है हाँ सर, यहीं पर मिलने आने वाले हैं, उन्होंने कहा था कि वो एक लॉज में हमारा वेट करेंगे, वो लॉज यहीं कहीं होनी चाहिए। कि तभी उस सेक्रेटरी को उस डायरेक्टर का कॉल आता है और वो कहता है मैं अभी रास्ते में हूँ, क्या तुम लोग वहाँ पर पहुँच गए? अगर तुम लोग वहाँ पर पहुँच गए हो तो जाकर लॉज में मेरा इंतजार करो, मैं बहुत जल्द वहाँ पर आ जाऊँगा। तो वो सेक्रेटरी कहता है ठीक है। तो फिलिप उस जंगल में उस लॉज को खोजने लगता है तो उसे एक भूतिया घर दिखता है। तो फिलिप उस घर में जाता है तो वो घर पूरी तरह खाली और सुनसान रहता है। तो वो दोनों उस घर की ऐसी हालत देखकर पूरी तरह डर जाते हैं क्योंकि वहाँ पर कोई भी नहीं रहता। कि तभी उधर से एक बंदे की एंट्री होती है। तो फिलिप उस बंदे को देखकर पूरी तरह डर जाता है। तो उसका सेक्रेटरी कहता है हम रास्ता भटक गए हैं, क्या आप हमें बता सकते हैं कि वो लॉज कहाँ पर है? तो वो बूढ़ा आदमी फिलिप को देखकर चौंक जाता है और कहता है तुम रास्ता नहीं भटके हो, बल्कि तुमने कुछ ऐसा खो दिया है जिसे तुम्हें नहीं खोना चाहिए था। तो वो लोग उस बूढ़े आदमी की बातें सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। आगे सेक्रेटरी फिलिप को कहता है अभी डायरेक्टर को आने में कुछ टाइम है, चलो हम लोग अपना फ्यूचर दिखवाते हैं। तो फिलिप कहता है मुझे नहीं दिखवाना, पर सेक्रेटरी जबरदस्ती फिलिप को वहाँ बैठा देता है और उस बूढ़े आदमी को फिलिप का बर्थ ऑफ डेट बताता है। तो वो बंदा फिलिप का जैसे ही बर्थ ऑफ डेट देखता है और उसकी भविष्यवाणी निकालता है तो उसे पता चलता है कि ये आदमी तो मर गया है। तो फिलिप जैसे ये सुनता है तो वो शॉक्ड हो जाता है और कहता है आप ये कैसे कह सकते हैं, मैं अभी जिंदा हूँ, मैं मरा हुआ नहीं हूँ। तो वो ज्योतिषी कहता है ये डेट बता रही है, इस बंदे को 24 साल पहले ही मर जाना चाहिए था, ये तुम्हारी डेट ऑफ बर्थ है ना, तुम्हें तो मर जाना चाहिए था, लेकिन तुम अभी भी जिंदा हो, इसलिए हर एक 8 साल के बाद तुम पर मौत मंडराती है और तुम इस 8 अगस्त को आधी रात में मर जाओगे। तो फिलिप्स उस बूढ़े आदमी की बातों पर भरोसा नहीं करता और अपने सेक्रेटरी को कहता है इस आदमी को पैसे दो और यहाँ से चलो। तो वो बंदा कहता है तुम 8 साल पहले ही एक औरत की वजह से मर गए थे, है ना। तो फिलिप ये सुनकर चौंक जाता है कि तभी उस बूढ़े आदमी का कोई गला घोटने लगता है। तो वो दोनों ये देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। आगे वो बूढ़ा आदमी फिलिप को बताता है वो औरत वापस आ गई है और इस बार वो तुम्हें मार कर ही रहेगी। तो फिलिप जैसे ही ये सुनता है तो वो हैरान हो जाता है कि तभी कुछ फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर एक औरत बेहोश आग में फंसी हुई होती है और एक बंदा उसे देख रहा होता है। तो वो बूढ़ा आदमी फिलिप को कहता है तुमने किसी और की किस्मत चुराई है, जैसा कि तुम किसी और की जिंदगी जी रहे हो और तुम इसी वजह से जिंदा हो। तो फिलिप कहता है अंकल आप क्या बकवास कर रहे हैं। तो वो बूढ़ा आदमी कहता है तुम इस बार क्या करोगे, क्या तुम उसकी किस्मत उसे वापस दे दोगे या फिर तुम उसकी किस्मत उससे छीन लोगे या फिर तुम उसे अपने साथ लेकर जाओगे, इस बार तुम क्या चुनोगे। तो फिलिप कहता है अपनी बकवास बंद कीजिए, मैं आपकी बेतुका बातें और नहीं सुनूंगा। तो वो बूढ़ा आदमी कहता है इस बार तुम क्या चुनोगे, या तुम खुद मर जाओगे या फिर तुम उसे मार डालोगे। तो फिलिप उसकी बातों से पूरी तरह ऊब जाता है और वहां से जाने लगता है। तो वो बूढ़ा आदमी फिलिप के बचपन का नाम पुकारता है। तो फिलिप ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। इधर इल्सुन के हाथ में वो ब्रासलेट होता है और इल्सुन अपना सारा स्क्रिप्ट और लैपटॉप को उस मट्टी में दफन कर देती है कि तभी कुछ जादुई शक्ति उस स्क्रिप्ट पर मंडराने लगती है और बहुत जोर की बारिश भी होने लगती है और मेघ गरजने लगते हैं। तो इल्सुन ये सब देखकर समझ जाती है कि उसकी बुरी किस्मत है जो उसका पीछा कभी भी नहीं छोड़ेगी और ये सब उसकी बुरी किस्मत की ही वजह से हो रहा है। कि तभी इलसुन को कुछ विजन दिखाई देता है, तो उसे उस विजन से कुछ आइडियाज आते हैं क्योंकि उसने अपने स्क्रिप्ट का अंतिम भाग नहीं लिखा होता है। तो इलसुल मट्टी के अंदर से अपने सारे स्क्रिप्ट निकालती है और कहती है मैंने ये सब क्यों किया, और इलसुल अपने किए पर पछताती है क्योंकि उसका लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा होता है। तो इलसुल भगवान से प्रे करती है कि उसका लैपटॉप ऑन हो जाए, कि तभी वो ब्रासलेट अपना जादू दिखाती है और उस लैपटॉप को ऑन कर देती है। आगे इलसुल अपनी कहानी का लास्ट पार्ट लिख रही होती है। इधर फिलिप अपने सेक्रेटरी से पूछता है तुमने ही उस बूढ़े आदमी को मेरा बचपन का नाम बताया है ना? तो वह सेक्रेटरी कहता है मैंने उस बूढ़े आदमी को आपके बारे में कुछ भी नहीं बताया, मैं खुद ही आपका दूसरा नाम नहीं जानता तो मैं उसे कैसे बताऊंगा। वो बूढ़ा सच में बहुत बड़ा ज्योतिषी था, हमें उससे और पूछना चाहिए था, वो हमें और कुछ भी बताता। तो फिलिप कहता है बकवास करना बंद करो। कि तभी उधर से लैंडस्लाइड हो जाता है जिस वजह से फिलिप का कार खाई में गिर जाता है और वो कार पूरी मट्टी से ढक जाती है। इधर इलसुन अपने स्क्रिप्ट में जो जो लिख रही होती है वो सारी घटनाएं फिलिप के साथ होती है और एक मट्टी का बड़ा घेरा फिलिप के कार के ऊपर गिर जाता है। वेल आगे फिलिप के साथ क्या हुआ, उसे किसने बचाया, वो तो आपको आगे वाले एपिसोड में ही पता चलेगा, इसलिए मेरे साथ बने रहिए। और यहीं पर एपिसोड 1 खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।